Hello everyone, welcome to our channel Universal Laws. आज की ये वीडियो बहुत ही स्पेशल वीडियो है for all the students who are preparing for Haryana Judiciary. अभी तक Haryana Judiciary के प्रीलिम्स एग्ज़ाम में Constitution से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चंस को हमने कंपाइल अप किया है इस वीडियो में एंड ईयर वाइज हमने क्वेश्चंस को डिवाइड किया है कि किस ईयर में कितने क्वेश्चंस पूछे गए। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि हमारे चैनल पर Haryana urban control act, Punjab courts act, evidence act के important MCQs, Hindu law revision series, mains question writing, ऐसे बहुत से वीडियोस अवेलेबल हैं। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप सभी वीडियोस को देख सकें एंड नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी प्रेस करें। सो, हम स्टार्ट करते हैं फ्रॉम ईयर 2010। ईयर 2010 में Constitution के क्या-क्या क्वेश्चंस आए, हम वन बाय वन उन्हें डिस्कस करेंगे। मैं आपको ये कहती हूँ कि आप क्या करें, जैसे कि मैंने एक क्वेश्चन पढ़ा, उसके बाद आप क्वेश्चन के बाद जब मैं क्वेश्चन कंप्लीट कर लूँ तो वीडियो को आप पॉज कर दें और आप खुद से सोचें कि आपके अकॉर्डिंग क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए, सो that आप चेक कर सकें कि आपने सही आंसर चूज़ किया या फिर नहीं। So the first question is, which of the following functionaries can be invited to give his opinion to parliament? यहाँ पर जो भी मेंशन्ड है इन सब में से वो कौन है जिसको पार्लियामेंट में इनवाइट किया जा सकता है अपना ओपिनियन देने के लिए? Whether chief justice of India, election commission of India और comptroller and auditor general of India या फिर अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। इन सभी में से वो कौन है जिसको पार्लियामेंट में इनवाइट किया जा सकता है कि वो अपना ओपिनियन दे सकें? Correct answer is option number D, that is attorney general of India as per article 76। Next question, the executive authority of union is vested by the constitution in the executive authority of union जो है वो किसके पास है? प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, कैबिनेट और union legislature. This is very much simple कि जो यूनियन की एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी है that is vested in the president as per article 53। देखिए जिस तरह से मैं आपको बता रही हूँ इसी तरह से आप भी जब क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करें तो क्वेश्चन के साथ-साथ आप रिवाइज करते चलें कि किस आर्टिकल में वो बात कही गई है या उस क्वेश्चन से रिलेटेड, उस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड कोई इंपॉर्टेंट केस लॉ आपको याद आता है, तो सब चीज़ों को रिवाइज करते चलें। देखिए इस वीडियो को देखने से दो बेनिफिट्स होंगे। एक तो आपको पता चलेगा कि प्रीवियस ईयर्स में किस तरह से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, प्लस आपको साथ ही साथ आपका रिविजन भी होगा।
So the next question is right to seek advisory opinion of Supreme Court. Supreme Court का एडवाइजरी ओपिनियन लेने की जो पावर है वो किसके पास अवेलेबल है? प्रेसिडेंट के पास, गवर्नर के पास, या फिर प्राइम मिनिस्टर के पास, या प्रेसिडेंट और गवर्नर दोनों ही क्या एडवाइजरी ओपिनियन ऑब्टेन कर सकते हैं of the Supreme Court? So the correct answer is option A, that is president. जो एडवाइजरी ओपिनियन ऑब्टेन करने की पावर है ये केवल और केवल प्रेसिडेंट के पास होती है as per article 143। Next question, which one of the following chief justice of India has acted as the president of India? यहाँ पर जो ये नाम मेंशन्ड है इसमें से वो कौन से चीफ जस्टिस हैं जिन्हें प्रेसिडेंट के पद पर भी अपॉइंट किया गया था? Whether Justice M Hidayatullah, Justice P B Gajendragadkar, Justice P N Bhagwati और all of these. Correct answer is option A, that is Justice M Hidayatullah. Next, an ordinance promulgated by the president. President के द्वारा अगर कोई ऑर्डिनेंस प्रोमलगेट किया जाता है तो उस ऑर्डिनेंस का क्या वो ऑर्डिनेंस की इंडेफिनेट लाइफ होती है, हमेशा वो रहेगा, या फिर एक साल के लिए वो ऑर्डिनेंस रहेगा एग्जिस्टेंस में, या फिर it must be laid down before parliament when it reassembles. जैसे ही पार्लियामेंट दोबारा से असेंबल हो तो क्या उस ऑर्डिनेंस को पार्लियामेंट के सामने रखा जाएगा, या फिर नन ऑफ दीज। ये सभी ऑप्शंस गलत हैं। या फिर तो आप पहले याद करें कि ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर जो है प्रेसिडेंट की वो किस आर्टिकल में दी गई है। आर्टिकल 123 में हम पढ़ते हैं about ordinance making power of president, and as per that article it must be laid down before the parliament when parliament reassembles. Next question, what is the age of age requirement for being elected as the Rajya Sabha member? Rajya Sabha के इलेक्शन लड़ने के लिए कितना एज रिक्वायरमेंट है? 25 years, 30 years, 35 और 40। Correct answer is option number B, that is 30 years of age. Lok Sabha के बारे में जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर 25 इयर्स हमें देखने को मिलता है। जब हम राज्यसभा के बारे में पढ़ते हैं तो हमें 30 इयर्स की एज लिमिट देखने को मिलती है। Next question, area of Lok Sabha constituency. Lok Sabha का जो कॉन्स्टिट्यूएंसी का एरिया है for the purpose of elections is determined by, किसके द्वारा डिटरमिन किया जाता है? By the delimitation commission, by election commission of India, by census commission और बाय प्रेसिडेंट। कौन डिसाइड करता है लोकसभा की कॉन्स्टिट्यूएंसी का area for the purpose of elections? Correct answer is option A, that is delimitation commission के द्वारा ये काम किया जाता है। Next, on which state, on which, uh, it must be date और on which date did India became a sovereign democratic republic? किस दिन पर इंडिया जो है वो सॉवरन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक नेशन के रूप में एग्जिस्टेंस में आया? फिफ्टींथ ऑफ अगस्त 1947 को, 26 जनवरी 1950 को, या फिर थर्टीएथ जनवरी 1952 और 26 जनवरी 1947। Correct answer is option B, that is 26 of January 1950 को हमारा जो CONSTITUTION है वो एनफोर्स हुआ। Next, constitution is declared to have been adopted and enacted by. Constitution जो है वो अडॉप्ट और इनेक्ट किया गया किसके द्वारा? बाय द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के द्वारा, पीपल ऑफ इंडिया के द्वारा, प्रेसिडेंट के द्वारा या फिर इंडियन पार्लियामेंट के द्वारा। So the correct answer of this question is option number B, that is people of India. ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है फ्रॉम प्रियम्बल। जब हम प्रियम्बल पढ़ते हैं तो प्रियम्बल स्टार्ट ही ऐसे होता है कि we the people of India. इसका मतलब जो सोर्स है वो कौन है? पीपल ऑफ इंडिया ही जो है वो सोर्स है to the constitution. Next, which of the following article is related to liberty of press? इन सभी में से कौन सा आर्टिकल है जो कि फ्रीडम ऑफ प्रेस से रिलेटेड है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, directly article based. Article 19, article 19 में वो भी स्पेसिफिकली जब हम आर्टिकल 19 1 ए को पढ़ते हैं, that is freedom of speech and expression, तो वहाँ पर लिबर्टी ऑफ प्रेस के बारे में हम पढ़ते हैं। Next, who can impose reasonable restriction on fundamental rights? हमारे fundamental rights जो कि part third of the constitution के अंदर हैं, वो fundamental rights एब्सोल्यूट नहीं है, उनके ऊपर रेस्ट्रिक्शन लगाई जा सकती हैं। तो रेस्ट्रिक्शन लगाने की पावर किसके पास है? सुप्रीम कोर्ट के पास, पार्लियामेंट, प्रेसिडेंट और नन ऑफ दीज। कौन रेस्ट्रिक्शन लगा सकता है या फिर रेस्ट्रिक्शन लगाई ही नहीं जा सकती? So the correct answer is option B, that is parliament is empowered to impose reasonable restrictions on fundamental rights. Next question, the right to constitutional remedies, जो राइट है कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज ऑब्टेन करने का वो किसके पास अवेलेबल है? सिटीजन ऑफ इंडिया के पास केवल या सभी व्यक्तियों के पास इन केस अगर उनका फंडामेंटल राइट इन्फ्रिंज होता है, या all people for reinforcing the fundamental rights conferred on them, अपने fundamental rights को एनफोर्स कराने के लिए कोई भी पर्सन कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ का यूज़ कर सकता है, या फिर ये राइट केवल एग्रीव्ड पर्सन तक ही सीमित है।
So the correct answer is option number C, that is अगर किसी भी व्यक्ति का फंडामेंटल राइट ब्रीच होता है तो अपने उस राइट को एनफोर्स कराने के लिए आपके पास रेमेडी है in the form of constitutional remedies. Under article 32 का आप यूज़ कर सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, या फिर आप यूज़ करें article 226 and approach to the high court under writ jurisdiction. Next question, a command asking a public authority to perform their public duty is called the writ of. वो कौन सी रिट है जिसमें कि पब्लिक अथॉरिटी को कमांड किया जाता है कि वो अपनी पब्लिक ड्यूटी को परफॉर्म करें। पहले हम वन बाय वन इन चारों रिट को डिस्कस करते हैं। बेसिकली आर्टिकल 32 जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर हमें पाँच रिट देखने को मिलती हैं, जिसमें कि first is habeas corpus, quo warranto, mandamus, prohibition and एक फिफ्थ रिट है आपकी, that is writ of certiorari. So habeas corpus का मतलब क्या है? हैबियस कॉर्पस का मतलब है let you have the body. अगर किसी पर्सन को डिटेन किया गया है बिना किसी लॉफुल अथॉरिटी के, तो ऐसी सिचुएशन में उस पर्सन के पास अधिकार है कि वो कोर्ट को अप्रोच करे against such unlawful detention. Next quo warranto. Quo warranto मतलब जहाँ पर कि ये पूछा जाता है कि by what authority you are holding a public office. अगर कोई पर्सन किसी पब्लिक ऑफिस को होल्ड किए हुए है बिना किसी लॉफुल अथॉरिटी के, तो ऐसे पर्सन के अगेंस्ट को वारंटो की रिट इशू की जा सकती है। Third is mandamus, and mandamus का मतलब है जहाँ कोई पब्लिक ऑफिसर अपनी पब्लिक ड्यूटी को, मैंडेटरी ड्यूटी होनी चाहिए, उस मैंडेटरी ड्यूटी को परफॉर्म नहीं करता है, तो ऐसे सिचुएशन में मैंडेमस लाई करती है। So the correct answer of this question is mandamus. Next is prohibition. Discuss कर लेते हैं प्रोहिबिशन क्या है। प्रोहिबिशन का मतलब है कि टू प्रोहिबिट, यानी कि किसी को रोकना। हम रोकते कब हैं? रोकते हैं कुछ काम करने से पहले, यानी कि अगर कोई पर्सन कुछ गलत करने जा रहा है तो ताकि वो गलत ना करे इसलिए हम उसे रोकते हैं। तो प्रोहिबिशन क्या है? जहाँ पर कि जो जुडिशियल अथॉरिटीज़ हैं उन्हें प्रोहिबिट किया जाता है, रोका जाता है कि वो कोई ऐसी एक्टिविटी ना करें जिसकी वजह से वो अपने ज्यूरिसडिक्शन को एक्सीड कर रहे हो और लोगों का राइट का वायलेशन हो या फिर कुछ गलत एक्टिविटी उनके द्वारा की जाए, कोई गलत जजमेंट वो प्रोनाउंस कर दें, इसीलिए उन्हें प्रोहिबिट किया जाता है कि वो अपने ज्यूरिसडिक्शन से एक्सीड होते हुए अपनी पावर्स का मिसयूज़ ना करें। तो दैट इज़ प्रोहिबिशन। और एक और रिट आती है, that is the writ of certiorari. Certiorari means to certify और टू क्वैश द प्रोसीडिंग्स। अगर जुडिशियल या क्वासी जुडिशियल अथॉरिटीज़ के द्वारा कोई ऑर्डर इशू कर दिया गया तो after the issuing of that order उस ऑर्डर को क्वैश करना जो है, क्वैश करने की power, that is concern with certiorari.
सो, ये थे वो सभी क्वेश्चंस जो कि ईयर 2010 में पूछे गए। अगर अभी तक आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो please do hit the like button, share this with your friends and stay tuned with our channel. And plus अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से कनेक्ट हो सकते हैं, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वहाँ से आप टेलीग्राम पर जाकर के पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वेरस अदर स्टडी मटेरियल भी वहाँ पर आपको अवेलेबल है। साथ ही अगर आप ये चाहते हैं कि हम जिस तरह से CONSTITUTION के क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं इसी तरह से हम किसी अदर सब्जेक्ट के क्वेश्चन को डिस्कस करें तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर हमें बताएं। We will surely consider your views. अब हम डिस्कस करेंगे कि ईयर 2011 में क्या क्वेश्चंस आए। The directive principles of state policy as embodied in part fourth of the constitution. Constitution के पार्ट फोर्थ में डीपीएसपी देखने को मिलते हैं, तो वो डीपीएसपी जो है वो हमने डिराइव किए, इट शुड बी अस, हमारे द्वारा, यानी कि इंडियन CONSTITUTION में उन डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स को कहाँ से लिया गया? कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ आयरलैंड से लिए गए हैं, यूएसएसआर के CONSTITUTION से लिए गए, स्विट्जरलैंड से लिए गए या गांधीयन CONSTITUTION से लिए गए? Correct answer is option A, that is constitution of Ireland से डीपीएसपी को लिया गया है। Next, state which of the following statement is correct. इन सभी स्टेटमेंट्स में आपको बताना है कि प्रियम्बल के बारे में क्या बात सही है। Preamble is not a part of constitution, या प्रियम्बल CONSTITUTION का भाग है एंड बेसिक स्ट्रक्चर से रिलेटेड है। Preamble is not a part of constitution but only a sort of introduction to the constitution, केवल CONSTITUTION का एक इंट्रोडक्शन मात्र है, या प्रियम्बल एक प्रोलोग की तरह है to the constitution. So the correct answer of this question is option number B is the correct answer कि प्रियम्बल CONSTITUTION का हिस्सा है और बेसिक स्ट्रक्चर का भाग है। बेसिक स्ट्रक्चर पढ़ते ही आपको याद आना चाहिए द केस ऑफ केशवानंदा भारती, जिसमें कि बेसिक स्ट्रक्चर थ्योरी प्रपाउंड की गई। Next is state which of the following statement is correct. आपको बताना है कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। जो अमेरिकन डॉक्ट्राइन ऑफ वेवर है वो इंडिया के अंदर अप्लाई होती है, क्या हम अपने fundamental rights को वेव कर सकते हैं या नहीं? बेसिकली ये क्वेश्चन यही बात पूछता है and the correct answer of this question is option B कि no person can waive his fundamental rights, कोई भी व्यक्ति अपने fundamental rights को वेव नहीं कर सकता। Next is the right to equality, equality का अधिकार अंडर आर्टिकल 14, जिसका मतलब है कि कोई भी व्यक्ति लॉ के ऊपर नहीं है, To this rule there are certain exceptions, however right to equality के भी कुछ एक्सेप्शंस हैं। तो आपको बताना है कि इन सभी में से राइट टू इक्वालिटी का एक्सेप्शन क्या है। क्या president of India is an exception to the equality, ambassador of USA is exceptional to equality, जजेस ऑफ हाई कोर्ट, या फिर ये सभी जो हैं वो राइट टू इक्वालिटी से एक्सेप्शन है। Correct answer of this question is option A, that is president of India. And ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है आर्टिकल 361 से। जब हम आर्टिकल 361 पढ़ते हैं तो वहाँ पर हमें पता चलता है कि कुछ इम्यूनिटीज़ और प्रिविलेजेस प्रेसिडेंट को अवेलेबल हैं। नेक्स्ट इज, कौन सी रिट है जो कि जुडिशियल और क्वासी जुडिशियल अथॉरिटीज़ के अगेंस्ट लाई करती है? अभी हमने पांचों रिट डिस्कस करी। So the correct answer of this question is option number C, that is writ of certiorari. Next, a writ can not be issued against, किसके अगेंस्ट रिट इशू नहीं की जा सकती? A writ can be issued against the high court. इसे आप इंडिविजुअली अलग पढ़ें कि क्या कोई रिट जो है वो हाई कोर्ट के अगेंस्ट इशू की जा सकती है, क्या ये बात सही है या नहीं। नेक्स्ट इज, अब आप जो ये तीन ऑप्शन पढ़ेंगे तो इन्हें पढ़ें इस क्वेश्चन के साथ। देखिए कई बार क्वेश्चन की जो लैंग्वेज है वो भी बहुत अलग तरह से फ्रेम की जाती है ताकि बच्चे कंफ्यूज हो जाएं। तो a writ can not be issued against the government of India and state government. Writ जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और स्टेट गवर्नमेंट के अगेंस्ट इशू नहीं की जा सकती। या फिर a writ can not be issued against the authority जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के कंट्रोल में वर्क कर रही हो। या फिर a writ can not be issued against the parliament और state legislature. And the correct answer is option D कि पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर के अगेंस्ट आप रिट इशू नहीं करा सकते। Next, the directive principles are, जो डीपीएसपी दिए गए हैं पार्ट फोर्थ के अंदर फ्रॉम आर्टिकल 36 टू आर्टिकल 51, जो कि हमने आयरलैंड के CONSTITUTION से लिए, तो क्या जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं वो उनका नेचर कैसा है? दीज आर जस्टिसिएबल, वो जस्टिसिएबल हैं जिस तरह से fundamental rights हैं उसी तरह से, या फिर वो जस्टिसिएबल तो हैं बट उस तरह से नहीं जितना कि fundamental rights हैं, या फिर डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स केवल एक डेकोरेटिव पोर्शन है CONSTITUTION का, या directive principles are non justifiable but they are fundamental in the governance of country, एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं कंट्री की गवर्नेंस में। So the correct answer is option number D, that is these are non justifiable. Justiciable और नॉन जस्टिसिएबल का डिफरेंस आप जानते होंगे कि नॉन जस्टिसिएबल का मतलब है कि जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं उन्हें आप एनफोर्स नहीं करा सकते। अगर state जो है वो किसी डायरेक्टिव प्रिंसिपल को एनफोर्स नहीं कर रही, उसे इम्प्लीमेंट नहीं कर रही, तो आप उसके अगेंस्ट कोर्ट नहीं जा सकते। वेरएज अगर आपका फंडामेंटल राइट कोई वायलेट होता है तो आपके पास पूरा अधिकार है कि आप उसने फंडामेंटल राइट को एनफोर्स कराने के लिए कोर्ट का अप्रोच कर सकते हैं। इसका मतलब fundamental rights are justiciable whereas DPSPs are not. Next question आता है कि जो टोटल नंबर ऑफ मिनिस्टर्स हैं including the prime minister in the council of ministers should not exceed, वो नहीं होने चाहिए इससे ज़्यादा। किससे ज़्यादा? 20% of the total members of Lok Sabha, 15% of the total members of Lok Sabha, 20% of the total members of Rajya Sabha या 15% of the total members of both the houses. Correct answer of this question is option B, that is 15% of the total members of Lok Sabha. Lok Sabha के सदस्यों के 15%। और ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है from one amendment, that is ninety first amendment 2003। Next question is vast powers and functions vested in president. President को वास्ट पावर्स दी गई हैं, बहुत से फंक्शंस दिए गए हैं, इसकी वजह से क्या जो इंडियन प्रेसिडेंट हैं वो एक डिक्टेटर की तरह वर्क करते हैं या फिर एक बेनेवलेंट रूलर हैं या real head of the government है या केवल वो एक नॉमिनल कॉन्स्टिट्यूशनल हेड हैं। So in respect of Indian president he is only a nominal head of the government. Next is only that person can be appointed as a जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट के जजेस के लिए एलिजिबिलिटी कंडीशन क्या है? जज ऑफ हाई कोर्ट वो रहे हो 5 साल से, एडवोकेट ऑफ सुप्रीम कोर्ट रहे हो 10 साल से, जज ऑफ द हाई कोर्ट रहे हो फॉर एटलीस्ट 10 ईयर्स या advocate of the high court रहे हो for at least 15 years. The correct answer of this question is option A, that is high court के वो जज रहे हों पिछले 5 सालों से। और जो ये अपॉइंटमेंट के बारे में, अ, प्रोविज़न है ये आर्टिकल 124 में हमें देखने को मिलता है, जहाँ पर establishment of supreme court, eligibility, impeachment, ये सब बातें बताई गई हैं। Next question, while a proclamation of emergency is in operation, अगर प्रोक्लेमेशन ऑफ इमरजेंसी एग्जिस्टेंस में है तो जो state गवर्नमेंट है can not legislate, state government कोई लॉ बना ही नहीं सकती या लॉ बना सकती है केवल उन मैटर्स में जो कि कॉन्करेंट लिस्ट में मेंशन्ड है, या फिर लॉ बना सकती है केवल उन मैटर्स में जो कि state लिस्ट में मेंशन्ड है, या the state government is suspended, state government पूरी तरह से सस्पेंडेड रहती है। Correct answer is Option C, that is it can legislate only in those subjects जो कि state लिस्ट के अंदर मेंशन्ड है। Next, what can not be done directly can not be done indirectly. ये जो स्टेटमेंट है बेसिकली आपको ये बताना है कि ये स्टेटमेंट किस डॉक्ट्राइन के मीनिंग को दर्शाती है। Pith and substance, ancillary powers, implied powers या फिर doctrine of colourable legislation. And the correct answer is option D, that is doctrine of colourable legislation is the correct answer. Next, residuary powers are vested in. Residuary powers जो हैं वो किसके पास हैं? एग्जीक्यूटिव के पास, पार्लियामेंट के पास, Judiciary के पास या फिर state लेजिस्लेचर के पास। देखिए बहुत छोटा सा क्वेश्चन, लेकिन काफ़ी स्टूडेंट्स नहीं समझ पाए क्या पता कि रेजिडुअरी पावर्स जो हैं वो कहाँ से ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो जब हम बात करते हैं about the legislative relations of union and states, article 248 में हमें रेजिडुअरी पावर्स के बारे में पढ़ने को मिलता है कि the residuary power is vested in the parliament. Next, the constitution of India is, Indian constitution का नेचर कैसा है? हाईली फेडरल है, हाईली यूनिटरी है, ना ही फेडरल है ना ही यूनिटरी है, या पार्टली फेडरल और पार्टली यूनिटरी है। तो correct answer is option D, that it is partly federal and partly unitary. And एक टर्म यहाँ पर आती है दैट इज क्वासी फेडरल, कि इंडियन Constitution जो है उसका नेचर कैसा है, that it is quasi federal in nature. आप कमेंट सेक्शन में ये बताएँ कि किसने कहा, किसने ये स्टेटमेंट दी कि इंडियन Constitution जो है वो क्वासी फेडरल है। There is an important jurist in this respect. Next is Indira Sawhney जो जजमेंट है, Indira Sawhney versus union of India, इसे पॉपुलरली किस नाम से जाना जाता है? क्या ये अयोध्या केस है या मंडल कमीशन का केस है, सुसाइड से रिलेटेड कोई मैटर था या इलेक्शन कमीशन का केस है? देखिए बहुत ही इजी क्वेश्चन है एंड सभी ने, अ, ये क्वेश्चन ये पढ़ा होगा Indira Sawhney judgment that is related to the report of Mandal commission, जहाँ पर कि 50% का जो सीलिंग लिमिट है in respect of reservation of seats वो इम्पोज किया गया by this particular judgement. So यहाँ तक हमने डिस्कस करा कि ईयर 2010 में क्या क्वेश्चंस पूछे गए एंड 2011 में क्या क्वेश्चंस पूछे गए। नेक्स्ट वीडियो में हम 2013 से डिस्कस करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया so please do hit the like button, share this with your friends and अगर आप चाहते हैं कि हम किसी और सब्जेक्ट पर इस तरह से क्वेश्चंस को कंपाइल अप करके आपके लिए लेकर के आएँ तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अपना ओपिनियन हमें दें, अपने व्यूज़ बताएँ and we will surely consider कि हमें किस सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो बनानी चाहिए। एंड अगर आपको वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप से आप कनेक्ट हो सकते हैं। Thank you for your support and stay tuned with our channel for more such videos.